हालो फ्रेंज में आपका स्वागत है आज के वीडियो में हम यह सारी कावर बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से वह भी बिल्कुल फ्री में बेकार पड़े हुए चीजों से इसमें आप धेर सारे कप्रे को और नाइज करके रख सकते हैं या तो सारीयों को रख सकते हैं या फड़ चुकित एब इसे बनाने के लिए कोई भी पुढाना कप्रे ले सकते हैं सबसे हैं अई जिसे से सीधा कर लेगे की किनारे को कट करके हटा लेंगे और यहाँ से टेज चैंचंब निसान लगाएंगे अ know प्रज्इक कर लेंगे इसके साइड से कट करके सीधा कर लेंगे कप्रे को और यहां से 26 इंच पे निशान लगाएंगे यहां से भी कट कर लेंगे तो यह हमारा दो रेक्टेंगल पीस कट हो गया 25 26 इंच का पीस तेयार हो गया और इसमें लगाने के लिए कोई भी चावल गयों के बोरी या फिर आटा बैग ले सकते हैं इसे मैंने दो लिया है और इसे कट कर लिया है और मैं इसमें आटा बैग कर यूज करूंगी तो इसमें में फैबरिक को रखते हुए इसमें जो एक्स्ट्रा है उसे कट करके हटा लेंगे और इसके चारों तरब से पिल लगा के सेट कर लेंगे और इसके चारों तरब से सिलाई लगा लेंगे किनारे पे उसी तरह से हम दूसरे पीस को भी रेडी करेंगे तो यह आटा बैग ले लेंगे उसके उपर से फैबरिक को रखेंगे और उसके चाव तरब से पिल लगा के सेट करके इसके चाव तरब से शिलाई लगा लेंगे तो यह देकि शिलाई लगके तयार हो गई है दोनों पीस इसमें जो एक्स्ट्रा था उससे मैंने कट कर लिया ह और लिसंदमें हम जिप लगांगे 26-Inch का जिप लिया है तो जहां से हम 26 इंच का जो हमारा पीस है उस से इंदम को अटेच्च करेंगें इंस तरी श्लहा को नगा रखेंगे और उसके उपसे एख सिलाई लगा लेंगे यह देखिव लगके तयार हो गई है इस ताइट ंंदर के तरफ लगया है और अब के सिलाई के तयार हो गई है और आगर कर लें ओब कर लेंगे गर का सब्सक्राइभ करकविए उल्टे में तो यह हमारी सिलाय लगके तैयार हो गई है और इस तरह की कैरी बर्क्स तो सभी के घरों बेकार पड़ी होती है इसका फैबरिक बहुत अच्छा होता है इसे हम पैपिल के रूप में यूज़ कर सकते हैं तो इसके हम पैपिल लगाएंगे इसे मैंने लगवाग एक इंच का क इस निशान को मिलाते हुए हम सीधा कर लेंगे कि निशान लगके तयार हो गई है और यहां से हम पकड़ेंगे जहां से हमने six inch पर निशान लगए वहां से हम पकड़ेंगे और इस तरह से हमें सेट कर लेना है उसको यहां से यहां तक और यहां से यहां तक सिलाई लगा लेंगे यह देखें दोनों साथ सिलाई लग गई है और अब हम यहां पर फाइव इंच पर निसान लगाएंगे और इधा से फाइव इंच पर निसान लगा के इसका एक बॉक्स बना लेंगे बाक्स बना लेंगे उसी तरह से हम चारे पर निसान लगा लेंगे यह निसान लग के त्यार हो गया है और हम इसे कट कर लेंगे इस तरह से सेम चारो तरफ कट कर लेंगे तो यह हमारे चारो कॉर्णर कट हो गये हैं और अब हम यहां पर पाइपिल लगा लेके जो हमने केरी बैक्स की कट की थी तो यह पाइपिल लगके रिडी हो गई है और अब हम इसकी कॉर्णर की सिलाई करेंगे तो इस तरह से हमें प कि अच्छी तरह से मिलाते हुए हमें और लगा लिना है इसे त्रों से दूसरे तरह भी एसुआ से नगा के सट कर लेंगे कॉर्णर को पकड़ते हुए है के तिसरी सेड juste और उसको चौरती साइड भी जैनि कि चारो कॉर्नर पे इस तरह से पकड़ते हुए हमें पीन लगा के सेट कर लेना है उसके उपर से सिलाई लगा लेंगे तो इस तरह से हमें इसके किनारे पे सिलाई लगाएंगे कॉर्नर पे मिलाते हुए और अंदर की तरफ को जो फैबरिक उजे पकड़ते हुए मिलाते हुए सिलाई लगा लेंगे इदे कि सिलाई लग गई है उससे तरह से में चारो तरफ की सिलाई लगा के तयार कर लेना है ल लगल गई हैई और भिष्यअक्त पैफिल लगा के फिनिश कर लेंगे छारो सैड में इसे मिलाते जाएंगे और ये फिनिश कर लेंगेcano है तो ये देखिए हमने चारो कॉर्नर्स पे फैफिल लगा के भूज़ कर लिया और ना हमिसे सीधा कर लेते हैं पहले में असाने से ये बिलकुर फ्री में भन बन खे त्यार हो गया 스que शिर्फें नाइटी से और पैक से बन के त्यार हो गया आटा बैख लगाने अच्छा लगता है यह देखने में तो इस तरह से आप भी बना सकते हैं या तो आप राइस बोरी का भी यूज़ कर सकते हैं ये जो हमने कॉर्नर्स पर कट ख था उसे हम लगवक एक इंच की पतली सी strip कट कर लेंगे और फैबरिक की चोड़ाई भी कट कर लेंगे, साही तीन इंच की चोरि पत्ती लेंगे और यह लगवक साइब 3 by 10 इंच के पट्टी है उसके ऊपर से प्लास्टिक के पोरी को रखते हुए साइसे स्ट्रिप बना लेंगे इस पी साइड में हम हैंडल लगाएंगे तो देखे, यह handle तयार हो गया है, और यहां दोनों side में handle लगा लेंगे ताकि पकड़ने में आसान हो, यहां हम उपर की side से 4 inch पे निसान लगा लेंगे, center पे, और दोनों side से 3 inch 3 inch पे निसान लगा लेंगे, strip attach करने के लिए, यानि उपर से हमने 4 inch लिया है, और दोनों side से 3 inch और यहां से हम strip को attach कर लेंगे, उसी तरह से दूसरे side भी strip को attach कर लेंगे, तो यह हमारा पकड़ने के लिए handle बनके तयार हो गया है, यह देखिए हमारा सुन्दरा सारी organizer, cloth organizer बनके तयार हो गया है, बिलकुल free में, इसमें आपने अपने अपने सारी सारी को organize करके रख सकते हैं तो आपको मेरा यह idea कैसा लगा, comment करके जो बताईएगा, अगर आपको मेरे वीडियो थोरे सी अच्छी लगी है, थोरे सी यूश्फूर लगी है, तो प्लीज वीडियो को like कीजिए, ज्यादा स्यादा सेयर कीजिए, और चैनल को subscribe कीजिए, वीडियो देखने के लिए आप का बहुत बहुत धनले बाद,